वर्ल्ड कप खेलेंगे ऋषभ पंत। बीसीसीआई का जो है बहुत बड़ा ऐलान है कि ऋषभ पंत जो है वो फिर से जो है T20World Cup जो है वो खेलने उतरेंगे। पिछले दो से ढाई साल से जो है क्रिकेट से जो है बाहर चल रहे हैं ऋषभ पंत और उनकी जो परफॉर्मेंस है अब जो है IPL में ही पता चलेगी। हालाँकि टी ट्वेंटी के अगर प्लेयर की बात करें तो बहुत बेटर प्लेयर हैं। टी ट्वेंटी में बात करें तो अभी तक जो उन्होंने छियासठ मुकाबले ही खेलने का मौका मिला है, जिसमें उनके जो है नौ सौ सतासी रन है। स्ट्राइक रेट भी जो है बहुत अच्छा रहता है इनका, तीन पचासा मार चुके हैं, 126 का स्ट्राइक रेट है। IPL की बात करें तो अट्ठानवे मुकाबले जो है IPL में खेल चुके हैं, अट्ठाईस सौ अड़तीस रन है, करीब डेढ़ सौ के स्ट्राइक रेट से ये रन बनाते हैं, जिसमें एक सेंचुरी बना चुके हैं और पंद्रह बार जो है ये हाफ सेंचुरी जो है बना चुके हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं ये, और ये ऐसे प्लेयर हैं जो कभी भी जो है मैच पलट देते हैं, जैसे मैक्सवेल हो जाते हैं और विराट कोहली हो जाता है कि अपने दम पे मैच पलटना, वो जो है ऋषभ पंत को आता है। अब सवाल ये आता है कि भारतीय टीम में जो है इतने विकेट कीपर हैं, अब ये ऋषभ पंत जो है वो किसकी जगह लेंगे, क्योंकि कंपटीशन बहुत टफ है। कंपटीशन देखिए बहुत जो है वो टफ होता जा रहा है। अब ये सवाल आता है जगह किसकी लेंगे। अगर संभावित टीमों की बात करें तो रोहित शर्मा कप्तानी रहेंगे, कप्तान रहेंगे, उनके साथ शुभमन गिल, जायसवाल, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह, जुरेल, लोकेश राहुल, रविंद्र जडेजा, हार्दिक पांड्या, कुलदीप यादव, रवि बिश्नोई, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, अक्षदीप सिंह। तो ये जो है वर्ल्ड कप की टी ट्वेंटी की टीम है। अब इसमें विकेट कीपर की बात करें तो एक पहले से बैठे हैं संजू सैमसंग, जितेश शर्मा, उन्होंने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिया, वो भी बाहर बैठे हैं। लोकेश राहुल, वो भी विकेट कीपर हैं। जुरेल, एक ये भी विकेट कीपर हैं। अब सवाल ये आते हैं कि जगह किसकी लेंगे। अगर ऋषभ पंत का IPL बहुत बढ़िया जाता है तो ही जो है उनको जगह मिल पाएगी, अन्यथा उनकी जगह जो है लोकेश राहुल जो है वो ले लेंगे, क्योंकि काफ़ी टाइम से बाहर भी चल रहे हैं। अब देखनी पड़ेगी अभी उनमें उतनी ताकत है जितनी ताकत पहले थी शॉट मारने की, क्योंकि करीबन जो है वो ढाई, दो से ढाई साल जो है वो क्रिकेट से दूर है। अब ऐसे में उनको IPL में जो है बहुत बेटर परफॉर्मेंस देनी पड़ेगी।